नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका प्रेश्तान गोर्जी पर एक और नई फ्रेश वीडियो के साथ में दोस्तों आज का जो टोपिक होने वाला है वो होने वाला है रीट लेवल वन और लेवल टू के जो डीवी होंगे दोस्तों डोकुमेंट वेरिफेशन उसमें कौन-कौ से बाहर निकाल सकती है दोस्तों या फिर आपकी जो जो जोईनिंग है वो डीले कर सकती है दोस्तों तो वीडियो को लास्त तक जरूर देखें और वीडियो देखने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं कर रखा है दोस्तों तो सस्क्राइब जरूर कर सबसे पहले हमार चैनल पर मिलेगी दोस्तों और आपकी कोई समस्य हो तो कमेट में जरूर लिखें दोस्तों चलते हैं फटा-फट से देख लेते हैं आपन कि कौन-कौन से डोकुमेंट आपको आपके डीवी में चाहिए होंगी तो दोस्तों सबसे पहले ये एक प्रकर की चेक लिस्ट है ताकि आपको जो सारे आपके डोकुमेंट है वो आपको एक लिस्ट में लाइन में जम जाए दोस्तों तो आपको क्या करना है सबसे पहले तो ये जो सारे डोकुमेंट है एक तो आपको एक फाइल बनानी है दोस्तो दूसरी क्या है कि जो फाइल आप बना रहे हैं उस फाइल के कम से कम तीन कोपिया मतलब तीन फाइल जरू बना लें ताकि आपको भुविश्य में बार बार यह चीजों को दोहराना नहीं पड़े दोस्तों आपके फटा-फट काम हो जाए तो आपको करना क्या होगा तीन फा क्या नंबर है मेरिट नंबर वह आपको याद रखना है उसके बाद में आपका जो मैन मेरिट है वह कितनी है वह आपको याद रखना है दोस्तों उसके बाद में आपका आविधन क्रवांक आपको यहाँ पर याद रखना है इसके बाद में सबसे पहले आपका जो यहाँ पे आता हैं दोस्तों डोकुमेंट में यहां पे आपके जो ओनलाइन आवेधन की पेट्टी थी वह आपको जो फॉर्म आपने बढ़ रहा था उसकी जो फोटो कोपी थी दोस्तों वह आपको इज़र एड़ करनी है दूसरा जो है वह आधारकार की पेट्टी दोस्तों आधा सेमी होंगे बस उनकी जो डिगरी है वो बदल जाएगी बाकी रोकुमेंट सबके सेमी होते हैं यहां पर अधारकार हो गया उसके बाद में यहां पर 10th की मार्कषिट होगी दोस्तों 12th की मार्कषिट होगी और उसका प्रमाल पत्र की वो भी पती भी चाहिएगी आपको दू चाहिएगी दोस्तों उसके बाद में यहां पर अगर आपने ममस की हैं दोस्तों तो ममस का भी आपको जो सेमेश्टर हैं वो सभी सेमेश्टर की मार्कषिट और डिगरी वो उस्तुरा आपको चाहिए बाद दोस्तों अब लेवल वन के लिए देखें अब लेवल वन के लि दोस्तों यहां पर दूसरा चार वर्सी अगर आपने बी एलड किया है तो उसकी माक्षिट और डिगरी चीएगी दोस्तों यहां पर लेवल बन के लिए बाकी यह विशेश चिक्षा के लिए अगर आपने कोई ज्री वर्सी या डिप्लोमा की अंगता लिका भी चीएगी प्रति यहां पर लगानी है इसके बाद में आपका जो मूल निवास है मूल निवास की भी फोटो कोपी यहां पर चाहिए होगी मूल निवास में अगर आप टीएसपी एरिया से आते हैं तो आपका जो विशेश मूल निवास बना है दोस्तों उसकी आपको यहां पर फोट विन्तम विशेश मूल निवास यहां पर नया वाला चाहिएगा दोस्तों अगर आपने नहीं बना है तो बनवा लीजिएगा फटा फट से बाकी EWS अगर आपने फॉर्म बना है तो आपके लिए EWS का जो सर्टिपिकेट है वो आपको यहां पर लगाना पड़ेगा दूसरा क अन्य पिछडा वर्ग अति पिछडा वर्ग के लिए वैद्य अवधी का प्रमान पत्र हो वैद्य अवधी मतलब अभी लेटेस्ट वाला हो तो सही रहेगा दोस्तों इसके अलावा नहीं आगे चलते हैं यहां पर आरक्षित वर्ग के सभी अभ्यर्थियों महिला तता पूरवज राजस्तान के मौन निवास हैं, अगर विद्वा है, पुनर विवा नहीं करने सम्मदिद स्वाँ गोश्णा भी आपको यहाँ पर देने पड़ेगी दोस्तों, विवा विच्छी दन अगर तलाख शुदा हैं तो水 भीवे पुने विवा नहीं करने की संभर्सवागोषना आपको प्रिपस्टलीडबर देना पड़ेगा दोस्ते हम आपको संसां संसां संस्वागोषना तक संसांheen तो अधिक नहीं होगा दोस्तों 이제 विवास होने पर धहेद नहीं लने पर एक संब्दित स्वख गोष्णा आपको बनानी है उसके बाद में दोस्तों बुद्पूर्व अगर सैनिक हैं तो उसका अनापत्ती प्रमान पत्र चीएगा आपको बाकी आगे चलते हैं दोस्तों यहां पर सैनिक उत्कृष्ट की अन्यानर कि नादिश में फ्रवाण पत्र की जोशी इसका मतलब आपका पूलीस प्रिक्शन है वो छ्य महिने पूराना बस छय महिने से ज्याता नहीं होना ची दोस्तों 6 महिने के अंदर अंदर बनागवा पूलीस प्रिक्शन आपको यहां पे देना होगा उसकी बाद में यहां पर राजकी सेवा में कारेरत होने पर नियुकता अधिकारी द्वारा अना पत्ति पत्र अगर आप पहले से गवर्मेंट शर्विस में हैं तो आपको एनोसी देनी पड़ेगी दोस्तों एनोसी का लेटर आप समझ गया होंगे उसके बाद में डाही जाक से कम आये होने पर आपको यहां पर अगर आपने फर्म बढ़ा है तो उसका आये प्रमाण पत्र भी आपको देना पड़ेगा दोस्तों इसके बाद में सेक्षिक एवंप्रसेक्षिक योगिता को संब्द में स्वागोशना पत्र आपको देना है सभी जो माक्षित आप फोटो कोपी रख सबस्थ राब अगर अब यहां पर आपने बेट लास्ट की है या फिर या सी लीए सी लाइसट किए भी से था की पैले नहीं होती है तो अगर डी चकी है या पिर से किये जर्फी राग्रस्तけ की है resort या जो दूस्तों अप आपको चाहिए भी हो उसके रधायित आवेदेन चुकलो जमान नए करने के स्थिति में अंतर राशी का ये तो ठीक है पोश्टोर अगर आपने नहीं कराया होगा तो बाकी दो गजेटेड ओफिसर से आपको सीसी चरीतर परमापत्र वो भी दोस्तों आपको बनाना है उसकी बाद में आपका जो हेल्थ हेल्थ करवाने हैं दोस्तों ये लेकर के जरूर जाएगा उसकी बाद में सबसे इंपोटेन आपके फोटो तो कम से कम पच्चास फोटो आप निकाल के जरूर रखें ताकि कभे भी कोई इमर्जेंसी पड़े तो आपको फटा-फट से फोटो मिल जाए दोस्तों बाकी ये थी को उसके उपर तो चैनल को सब्सक्राइब जरू कर ले और अपने जितने भी साथी हैं दोस्तों जो रीट के परिश्याम पास हुए हैं जिनका डीवी हैं दोस्तों उन तक यह वीडियो जरूर शेयर करें मिलते हैं सिब्लेट के साथ में तब तक के लिए दोस्तों जय जय अबारत